नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त हर्ष और आप सभी का स्वागत है मिनिस्टर ग्रोथ यूटीव चैनल में फ्रेंस आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि सोशल पे एप्लिकेशन में आप एक्टिव कैसे रह सकते हो मैं स्टेप बाइ स्टेप सारी इंफोर्मेशन आपके साथ शेर करूँगा एक्टिव रहने के आपको बहुत सारे फाइदे मिलते हैं सोशल पे एप्लिकेशन में पहली बात तो आपको डेली की इंकम होती है अगर आप एक्टिव रहते हैं आप अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉल भी तभी कर सकते हैं अगर आप एक्टिव रहते हैं ठीक है social pay application की main screen हमारे सामने यहाँ पर open है यहाँ पर आपको जाना है daily task for active वाले option में यहाँ पर आपके सामने दो task आपको easily करने होते हैं पहला task है new shorts का तो देखिए यहाँ पर pending लिखा रहा है फिलाल ठीक है यानि कि आपने यह task complete नहीं किया है और जैसी आप इसको open कर लेता हूँ अब यहाँ पर आपको redeem पर क्लिक कर देना है इसके बाद देखिए आप पढ़ना चाहें तो यह short news होती है आप इन news को पढ़ भी सकते हैं या फिर just task complete के लिए आपने इसको जल्दी जल्दी से इस तरीके से ओपर की तरफ slide कर देना है यह देखिए ठीक है तोटल यह आपको 16 news एंटर करनी होती है ठीक है इसके बाद देखिए यह नीचे से line हट गी है इसके बाद आपको back चले जाना है अब देखिए यहाँ पर एक blue tick आगया है वो तो इस news short अप्लिकेशन का है second है read 50 news वो हमने अपनी तरफ से complete कर दी है लेकिन कई बार slow internet की वज़ा से task complete नहीं होता है तो आपको ध्यान देना है कि क्या आपकी वो read हो चुकी है news तो हम दुबारा से click करेंगे read 50 news वाले option पर हम check कर लेते हैं नीचे line नहीं आने चाहिए line हट गई है it means हमारी तरफ से task complete हो चुका है वहाँ पर थोड़ी देर में अपने आप update हो जाएगा तो हम back चले जाते हैं देखिए यहाँ पर अपने आप read 50 news दोनों टिक आगे हैं यानकि हमारा आज का ये पहला task complete हो चुका है एक मिनिट से भी कम टाइम में second है win free वाला option ठीक है इसमें आपको एक short game play करना होता है three time ठीक है तो just आप चाहे जीते चाहे हारे आपको play करना है तो मैं win free वाले option पर click करूँगा फिर मैं redeem वाले option पर click करूँगा अब देखिए यहाँ पर आपके सामने ये short game आ जाएंगे four type के आप कोई भी game खेल सकते हैं अगर आपको खेलने में वैसे मज़ा आता हो आप खेल कर enjoy भी कर सकते हैं मैं यहाँ पर task complete करने के लिए mostly play करता हूँ knife it तो यह मैंने इस पर click कर दिया अब आपका match किसी भी social pay online user के साथ लग जाएगा सबसे पहले आपके पास दो option show होंगे कि आप free mode वाला खेलना चाते हो या फिर आप coin mode वाला खेलना चाते हो तो इसमें मैं free mode वाला select कर लेता हूँ अब जो भी कोई और social pay का user होगा उसके साथ आपका ये knife वाला match live play होगा अब देखिए task complete के लिए चाहे आप इस match को जीते हैं चाहे हारें उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता यहाँ पर time ही लिखी आ रही है तोटल 30 second में 27 second 26 second ये match complete हो जाएगा और दूसरा यो user है जो खेल रहा है इस time उसके six points हो चुके हैं मैं आपको live दिखा रहा हूं और मेरे points हैं यहाँ पर zero ठीक है यानि कि वो चाहे इस match को जीत जाए चाहे हारें उससे कोई फर्क नहीं बढ़ता बस आपको three time इस game को play करना है मैं इस video में live आपको दिखाऊंगा ठीक है आपका time waste ना हो इसलिए मैं थोड़ा सा इस procedure को speed से cross कर दूँगा ठीक है तो friends देखिए यहाँ पर एक game complete हो चुका है you lost लिखा आगया मेरे zero points है उसके 16 है ठीक है इसके बाद आपके सामने एक heal का option आजाएगा आपने spin पर click कर देना है यहाँ पर आपको कुछ coins मिलते हैं जो आपके game wallet में add हो जाते हैं यह देखिए two coins मिल गए इसके बाद हम back चले जाते हैं अब देखिए यहाँ पर friends हम एक बार game play कर चुके हैं आपको total three time play करना है ठीक है इस game को चाहे आप जीते जाहे हारे बस task complete के लिए हम second time play कर देते हैं अब यह friends सारा procedure सेम रहेगा उसी तरीके से हमने free mode select किया अब कोई भी एक online user आ जाएगा आपका time waste ना हो मैं जल्दी से इसको speed से cross कर देता हूँ बस आपको इसी तरह से task complete के लिए wait करना है game complete होने का अब friends हमारे यह game दो बार play चुका है अब हमने last बार एक बार फिर से play करना है task complete करने के लिए तो तीसरी बार मैंने इस game को select कर दिया है वही इसमें हम सारा procedure आपको same करना है किसी online user के साथ मेरा match लग जाएगा अब मुझे फिर इसके complete होने का wait करना है बस तो friends third time भी हमारे game play होगी है अब हम collect पर click करेंगी back to home पर click करेंगी अब friends हमने इस game को three time play कर लिया हमारा ये वाला task भी complete हो गया अब हम back चले जाते हैं अब देखिए यहाँ पर दोनों blue tick आजाएंगे अगर आपने तीन बार अपनी तरफ से complete game play कर दिया है फिर भी by chance यहाँ पर third game वाला ये tick ना आए it means कि जा तो internet slow की वज़ा से processing में है या किसी server की वज़ा से processing में है तो थोड़ी दिर में आपके पास यहाँ पर complete show हो जाएगा आपको कोई tension नहीं लेनी है फिर आपको back आ जाना है अब देखिए यहाँ पर दोनों task हमारे completed लिखा रहा है पहले pending लिखा आ रहा था अब completed लिखा रहा है ठीक है और ये daily का मतलब आपको task play करना होता है इसलिए यहाँ पर ये time display हो रहा है यानि कि इस task को complete करने के मेरे पास 16 घंटे 55 मिनट्स और बचे हुए थे उसके बाद ये अगले दिन का task play हो जाता है ठीक है इसके बाद हम back आ जाते हैं इस तरह से friends अब बहुत easily daily का task complete करके social पर application में active member रह सकते हो तो friends active रहने के लिए आपने सारा method समझा mobile की screen पर इस तरह से बड़ा ही easily आप active रह सकते हैं लेकिन ये तो था सिर्फ active रहने का तरीका अगर आप एक अच्छी self earning इसमें करना चाहते हैं तो इसमें gameplay की कोई भी limit नहीं है आप जितनी चाहे self income कर सकते हैं और साथ ही अपने refer code से सभी दोस्तों को join करवा के भी social pay application में अच्छी income कर सकते हैं मेरा ये वीडियो बिना किसी refer code के है तो जिसको भी आप join करवाएं tension free होकर आप इस वीडियो को share कर सकते हैं जो भी कोई social pay application का use करना चाहता हो social pay application का user हो तो आप इन वीडियो के जरिए उनकी help कर सकते हो अगर आपको मेरा इस वीडियो में समझाने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को like करके मुझे जरूर से spot कीजेगा और अगर आप पहली बार Mr. Groth YouTube चैनल की इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप साथ में क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तागर मैं जब भी किसी नए information की वीडियो आपके साथ share करूँ वो वीडियो आपके मिसना हो और हम बहुत जल्द मिलेंगे ऐसी किसी और नए वीडियो के साथ